कोरोना वायरस को खत्म करने के लिए लगाए गए लॉकडाउन के मद्देनजर congress के पूर्व अध्यक्ष और पार्टी के वरिष्ठ नेता राहुल गांधी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उन्होंने लॉकडाउन खोलने को लेकर सरकार को अपने सुझाव दिए हैं। राहुल गांधी ने कहा कि सरकार पारदर्शिता दिखाने की जरूरत यहाँ पर सरकार को है। हमें इस स्थिति से बाहर निकलना है और इसीलिए लॉकडाउन खोलने की रणनीति बनानी चाहिए। इस दौरान राहुल ने कहा कि लॉकडाउन खोलने से पहले सरकार की ओर से मरीजों के लिए क्या व्यवस्था की गई है, इसे बताना जरूरी है ताकि लोगों का डर दूर हो सके। उन्होंने कहा कि अब हमें सप्लाई चेन में आ रही दिक्कतों को दूर करना होगा। इसके अलावा मजदूरों, किसानों, बिजनेसमैन, मध्यम उद्योगों को मदद देने की जरूरत है। वहीं मजदूरों के पलायन पर राहुल गांधी ने कहा कि सरकार को न्याय योजना को लागू करना चाहिए। सभी परिवारों के खाते में पैसा डालना शुरू कर देना चाहिए, जिसमें सिर्फ पैंसठ हजार करोड़ रुपए खर्च होंगे।